नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the final touch पे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब काफ़ी अच्छे होंगे और आगामी परीक्षाओं की तैयारियाँ भी अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों ये हमारा वीडियो है, इसमें हम टीसीएस के द्वारा पूछे गए जितने भी क्वेश्चंस हैं, टीसीएस के पैटर्न के क्वेश्चन हैं, टीसीएस जो क्वेश्चंस पूछती है जिस टाइप के, उस सारे क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। जिस इसमें सारे वही क्वेश्चन होंगे जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुके हैं। ठीक है दोस्तों, और ये क्वेश्चंस आपके आगामी SSC CGL, CHSL, CPO, railway NTPC इन सब परीक्षाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और रेलेवेंट रहने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और ये हमारा पार्ट नंबर वन है, इस सीरीज को हम आगे भी कंटिन्यू करेंगे। तो अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। ठीक है दोस्तों, और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको टेलीग्राम पे जा करके सर्च करना है at the rate the final touch, आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, उसको ज़रूर ज्वाइन करें। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। So the first question is, two chords A B and C D of a circle meet at O, point O outside the circle. It is given that AB is equal to 7 centimeter, CD is equal to 4 centimeter, OB is equal to 5 centimeter. What is the length of OD? मतलब बोला है कि एक सर्कल दिया है, एक वृत्त दिया हुआ है, उसकी दो जीवा हैं AB और CD, जो कि वृत्त के बाहर एक बिंदु O पे मिलती हैं और AB का लेंथ सात सेंटीमीटर है, CD चार है और OB पाँच सेंटीमीटर है। तो OD की लंबाई पूछी गई है। ठीक है, तो मैंने आपको एक थ्योरम बताया हुआ था। देखो यहाँ पे ये मान लो कि एक लाइन हो गया AB, ये एक जीवा हो गई AB, ठीक है, और ये एक जीवा हो गई CD, ठीक है, ये AB जीवा हो गई और CD जीवा हो गई। AB को जब हम बाहर तक ले जाते हैं तो ये पॉइंट O पे मिलता है और CD को बाहर ले जाते हैं तो ये भी पॉइंट O पे, यानी ये दोनों जो है AB और CD पॉइंट O पे बाहर जाके मिल जाते हैं। तो जब भी ऐसा दिया हो कि उसके जो कॉर्ड हैं यानी जीवा हैं, उनको जब हम एक्सटेंड करते हैं, बाहर ले जा कर के मिलाते हैं, तो वृत्त के बाहर किसी पॉइंट पे अगर जाके वो मिल जाएं, मान लो कि वो पॉइंट ओ है, तो वहाँ के लिए आपको याद रखना है कि ओ ए यानी ओ ए की लंबाई इंटू ओ बी की लंबाई बराबर होगी ओ सी इंटू ओ डी के लंबाई के। ठीक है, तो ये थ्योरम आपको याद रखना है। ठीक है, O A is equal into O B is equal to O C into O D. ठीक है, अब हमें पता है कि ए बी की वैल्यू दी गई है कितनी, सेवन, उसके बाद सी डी की वैल्यू कितनी दी गई है, चार, ओ बी की वैल्यू कितनी दी गई है, पाँच दी गई है। हमसे पूछा क्या है, ओ डी, हम इसको एक्स मान लेंगे। ठीक है, तो अब देखो ओ ए की वैल्यू कितनी हो गई, सात और पाँच कितना हो जाएगा, बारह, twelve into O B is equal to five is equal to O C की वैल्यू कितनी होगी, फोर प्लस एक्स, Four plus x into x हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे twelve into five is equal to four plus x into x आ गया। हमें क्या निकालना है, x की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, यही क्वेश्चन में पूछा है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा, तो उतना करने की ज़रूरत नहीं है। अब अगर आपने इतना लिख लिया तो अब यहाँ से सिर्फ इतना करना है कि ऑप्शन की तरफ जाना है आपको और एक बार पुट करके चेक करना है। देखो यहाँ पे आ रहा है ट्वेल्व इंटू फाइव बराबर कितना, सिक्सटी आ रहा है। तो अगर हम यहाँ फाइव रखेंगे एक्स के जगह पे तो क्या ये सिक्सटी देगा? नहीं देगा। चार और पाँच नौ हो जाएगा और नाइन में आप किस चीज़ से मल्टीप्लाई करेंगे कि सिक्सटी आएगा? कभी नहीं आएगा। ये four plus five nine into five forty five हो जाएगा। लेकिन वहीं अगर आप सिक्स रखेंगे इसमें तो ये फोर प्लस सिक्स कितना होगा, टेन इंटू एक्स की वैल्यू क्या है, सिक्स है, तो ये क्या हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। तो इधर भी सिक्सटी आ गया, इधर भी सिक्सटी आ गया, वैल्यू सेटिस्फाई हो गई, मतलब ऑप्शन नंबर टू क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो पूरा इसको सॉल्व नहीं करना है, बस ये इक्वेशन अगर आपने एक बार लिख लिया, ये समझ में आ गया, इक्वेशन लिख लिया, क्वेश्चन सेकंड में सॉल्व होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट आंसर होगा जो कि सिक्स सेंटीमीटर होगा, ठीक है, छः हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन समझ में आया होगा आपको। दोस्तों सारे ही क्वेश्चन मैंने इंपॉर्टेंट लिए हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना, स्किप मत करना। चलो सेकंड क्वेश्चन है, what is the ratio between the fourth proportion of three four nine and the mean proportion between two and ninety eight। तो सबसे पहले आपको फोर्थ प्रोपोर्शन निकालना आना चाहिए। मान लो कि चार नंबर हैं ए बी सी डी, इनका फोर्थ प्रोपोर्शन निकालना होगा, ठीक है। मान लो कि चौथा जो है ये नहीं दिया हुआ, ठीक है, ये सी है और ये क्वेश्चन मार्क है। इसको अगर निकालना होगा तो कैसे करेंगे, A upon B is equal to C upon, मान लो कि ये एक्स है तो बटे एक्स कर देंगे, ठीक है। तो A upon B is equal to C upon x, यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे तो चौथा नंबर हमारा क्या हो जाएगा, निकल जाएगा, ठीक है। अब इसमें हम पुट कर देते हैं। देखो क्या बोला है कि फोर्थ प्रोपोर्शन, तो what is the ratio between the fourth proportion, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नंबर जो दिए गए हैं थ्री फोर नाइन, तो three upon four is equal to nine upon x, ठीक है। फोर्थ प्रोपोर्शन निकालना है तो यहाँ थ्री थ्री ज़ा नाइन होगा और एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, four into three is equal to twelve centimetre. ये एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व सेंटीमीटर। और हमें अब क्या निकालना है, मीन प्रोपोर्शन। दोस्तों अगर मान लो कि दो नंबर ए और बी दिया गया है और इसका मीन प्रोपोर्शन निकालने बोले तो होता है एक्स, मान लो कि मीन प्रोपोर्शन है is equal to under root of A B, ठीक है। ये फॉर्मूला याद रखना। कैसे निकालते हैं फोर्थ प्रोपोर्शन समझ में आ गया होगा आपको, और mean proportion x is equal to under root A B करके निकालते हैं, ओके। चलो तो यहाँ पे जो नंबर दिए गए हैं क्या दिए गए हैं, two into ninety eight, two into ninety eight. तो इसका मीन प्रोपोर्शन अगर हमें निकालना है, मान लिया कि y है तो y is equal to क्या होगा, टू इंटू नाइन्टी एट, ठीक है। अब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ two into fourteen into seven, चौदह सत्ते अंठानवे हो जाएगा। फिर इसको अपन और थोड़ा सा अगर एक्सप्रेस करके लिखें तो ये क्या हो जाएगा, two into two into seven into seven. अब देखो यहाँ से टू बाहर कर सकते हैं, y is equal to two, और फिर यहाँ से एक सात बाहर कर सकते हैं, तो y is equal to two into seven. तो y की वैल्यू कितनी आ गई, फोर्टीन आ गई। हमें निकालना क्या है, तो ट्वेल्व और फोर्टीन का रेशियो। तो अगर मैं लिखूँ ट्वेल्व इज टू फोर्टीन तो ये हो जाएगा दो छः के बारह और दो सते चौदह, तो सिक्स इज टू सेवन जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर टू में दिया गया है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर आपका सिक्स इज टू सेवन हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ फोर्थ प्रोपोर्शन और मीन प्रोपोर्शन वाला कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number third. Question number third में बोला है कि A B C D is a rhombus with each side being equal to eight centimetre. If B D is equal to ten centimetre, A C is equal to two root x centimetre, then what is the value of x plus one. ठीक है दोस्तों, कॉन्सेप्ट बताऊंगा एक, उसको ध्यान रखना है। देखिए ये आपका समझ लो कि एक रोम्बस हो गया, ठीक है, और ये point A B C D, A B C D हो गया, ये बी डी हो गया और ये आपका ए सी हो गया। तो ये बी डी क्या है, इसका डायगोनल है, विकर्ण है, ठीक है। ए सी क्या, ए सी है विकर्ण और एक बी डी विकर्ण है, ओके। और आपको पता होना चाहिए कि जो रोम्बस होता है, रोम्बस में जो डायगोनल होते हैं, जो विकर्ण होते हैं, वो एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं, है ना, बराबर बराबर डिवाइड करते हैं, ठीक है। इनके बीच एंगल जो होगा 90 होगा, और जो जैसे मान लो बी डी है ना, बी डी की लेंथ मान लो अगर एक्स है, तो अगर हम मान लो इस पॉइंट को ओ मान लें, ठीक है, तो बी ओ की लेंथ क्या हो जाएगी, एक्स बाई टू हो जाएगी, ठीक है। तो अब देखो यहाँ दिया गया है कि इसका साइड क्या है, एट सेंटीमीटर, यानी कि जो रोम्बस है उसका साइड का लेंथ दिया है एट सेंटीमीटर, बी डी का लेंथ दिया है दस, तो अगर हम निकालेंगे, ये मान लो ये ओ है, तो बी ओ का लेंथ कितना हो जाएगा, दस का आधा पाँच हो जाएगा, तो ये पाँच हो गया। और ए सी का लेंथ लेंथ दिया है टू रूट एक्स, ठीक है, तो ए ओ का लेंथ कितना हो जाएगा, two root x by two, यानी कि रूट एक्स, ठीक है, टू रूट एक्स दिया है, इसका आधा करेंगे तो क्या हो जाएगा, रूट एक्स हो जाएगा। क्लियर है। तो अब देखो यहाँ ए सी का, ए ओ का जो लेंथ आ गया, ये आ गया रूट एक्स। और दोस्तों आपको पता होगा कि जब एक राइट एंगल ट्रायंगल होता है और मान लो ये रूट एक्स है और ये फाइव है और ये एट दिया गया है, तो क्या होता है, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर, यानी कि लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर बराबर होता है कर्ण के स्क्वायर के, ठीक है।
तो अंडर रूट एक्स का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स होगा, प्लस फाइव का स्क्वायर करेंगे क्या हो जाएगा, twenty five is equal to eight का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर माइनस ट्वेंटी फाइव यानी चौदह में से पाँच गया नौ और यहाँ पाँच में से दो गया तीन, तो x की वैल्यू आ गई थर्टी नाइन। हमसे पूछा क्या है, x प्लस वन, तो थर्टी नाइन प्लस वन कर देंगे, फोर्टी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option number two is the correct answer. तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि the average of a series of 21 number is equal to 43, the average of first 11 number 11 of them is 33 and the average of the last 11 is 53, then the 11th number of the series is. सबसे पहले बोला है कि जो टोटल 21 नंबर हैं उनका जो एवरेज दिया है 43 दिया है। आपको पता है कि एवरेज कैसे निकालते हैं। एवरेज में सभी संख्याओं का सम करके जितने संख्याएं हैं उससे क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, जैसे कि मान लो अगर बोला है एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री है, इनका एवरेज निकालना है तो क्या करेंगे, X one plus X two plus X three divided by three कर देंगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ समझ में आया होगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें बोला है कि 21 नंबर हैं और 43 उसका क्या है, एवरेज है, यानी कि जो ऊपर जो नंबर हैं क्या है, 21 नंबर हैं और इनका एवरेज कितना है, 43। तो यहाँ क्या हो जाएगा, इनका सम निकालेंगे तो 43 इंटू ट्वेंटी वन हो जाएगा। ठीक है, तो अगर इसका सम निकालेंगे, इन 21 संख्याओं का योग निकालेंगे तो क्या होगा, 21 इंटू फोर्टी थ्री, इसको गुणा करेंगे, इक्कीस तिया तिरसठ और इक्कीस चौक चौरासी और छः कितना हो जाएगा, चौरासी और छः नब्बे हो जाएगा। ठीक है, तो 21 संख्याओं का सम कितना आ गया, 903। आगे बोला है कि average of first 11 number is 33, तो पहले 11 संख्याएं, तो अब यहाँ से 11 संख्याएं हैं, उनका उनका जो एवरेज दिया है 33, तो उन पहले 11 संख्याओं का सम अगर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, 11 इंटू थर्टी थ्री, क्योंकि देखो यहाँ 11 संख्याएं हैं डिवाइडेड बाई में और यहाँ क्या है 33 और ऊपर में सम है, तो इसका सम अगर निकालेंगे तो 11 इंटू थर्टी थ्री होगा। ठीक है, तो 11 इंटू थर्टी थ्री अगर करेंगे तो कितना हो जाएगा, 363। ठीक है, ये पहली 11 संख्याओं का सम हो गया। उसके बाद बोला है कि आखिरी 11 संख्याओं का सम, अगर बताओ 21 संख्याएं हैं तो पहली अगर 11 संख्याएं ले लिया हमने, पहली 11 संख्याएं अगर हमने लिया और फिर आखिरी 11 लेना पड़ेगा तो 11 को एक बार और लेना पड़ेगा हमें। ठीक है, तो 11 को एक बार और हमें लेना पड़ेगा। समझ में आया ना, पहले 1 से 11 तक लेंगे और फिर 11 से 21 तक लेंगे, तभी तो लास्ट के 11 संख्याएं आएंगे ना।
उसके बाद हम क्या करेंगे कि देखो पहले हम एक से ग्यारह तक लिए, ठीक है, उसके बाद फिर ग्यारह से जब हम इक्कीस तक जाएंगे तब जाकर के कुल मिलाकर के ग्यारह संख्याएं बनेंगी, ठीक है। तो यहाँ से इनका जो सम होगा इन आखिरी के ग्यारह संख्याओं का, वो क्या हो जाएगा, eleven into fifty three. Similarly जो पहले मैंने बताया था उसी तरीके से, तो इलेवन इंटू फिफ्टी थ्री कितना हो जाएगा, इलेवन इंटू फिफ्टी थ्री करेंगे तो थ्री एट फाइव, ठीक है, फाइव एटी थ्री हो जाएगा, इनका भी सम निकाल लेंगे तो, ठीक है। अब दोस्तों इनको सम कर देंगे, अगर इनको सम करेंगे तो क्या आ जाएगा, इक्कीस संख्याओं का सम आएगा, लेकिन उसमें ग्यारहवां संख्या दो बार आ चुका है, ठीक है। यहाँ भी ग्यारहवां नंबर है और यहाँ भी ग्यारहवीं संख्या यहाँ भी आ चुकी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि एक एलेवेंथ नंबर को बाहर रख लेंगे और बाकी सारी संख्याओं का सम जो है लिख देंगे, ठीक है। और ग्यारह संख्याओं का सम हमने पहले कितना निकाला है, नाइन ज़ीरो थ्री, ठीक है। और फिर इनको अगर हम सम करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, छः आठ छः चौदह, पाँच तीन आठ और एक नौ, ठीक है। तो यहाँ से एलेवेंथ नंबर हमें निकालना है, तो eleventh number is equal to हो जाएगा nine forty six minus nine zero three, nine forty six minus nine zero three. अब यहाँ से सॉल्व करो तो सिक्स माइनस थ्री कितना हो जाएगा, थ्री, और ये कितना बच जाएगा, फोर। तो फोर्टी थ्री जो कि ऑप्शन नंबर फोर में दिया है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि समझ में आया होगा। अगर इस क्वेश्चन में, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है, तो अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, मैं आपके हर एक क्वेरी का रिप्लाई करूँगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये, ठीक है। बोला है कि एक ट्रेन है goes from P to Q with a speed U kilometre per hour, then Q to R, ठीक है, जहाँ पे क्यू आर क्या है, is equal to two P Q, ठीक है। जो क्यू आर है वो क्या है, पी क्यू का दुगना है, with a speed of three U kilometre per hour and return from R to P with a speed of U by two kilometre per hour. What is the average speed of the train from the entire journey starting from P and back to P? Okay, समझ में आया क्वेश्चन क्या बोल रहा है। देखो एक ट्रेन है जो कि P से कहाँ जाती है, Q की ओर जाती है, ओके, और फिर Q से R की तरफ जाती है, Q से R की तरफ जाती है, ओके। और मान लेता हूँ कि P से Q का जो डिस्टेंस है अगर X है, तो बोला है कि Q R is equal to two P Q, यानी कि क्यू आर का जो लेंथ है वह पी क्यू का क्या है, दुगना है, यानी ये क्या है, टू एक्स है, ओके। जाने के टाइम जो यहाँ से यहाँ तक का स्पीड है इसका वह है यू किलोमीटर प्रति घंटा, और फिर Q से R तक जो इसका स्पीड हो जाता है वह हो जाता है थ्री यू किलोमीटर प्रति घंटा। और छ-, फिर जब ये यहाँ से वापस आता है तो इसका स्पीड हो जाता है यू बाई टू किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो एवरेज स्पीड निकालना है दोस्तों।
कोई फॉर्मूला याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस जो तरीका मैं बता रहा हूँ उस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना, आराम से क्वेश्चन बनेगा, कैसा भी कितना भी घुमा करके पूछते क्वेश्चन, ठीक है। देखो क्या करना है, एवरेज स्पीड हमको निकालना है, ठीक है, एवरेज स्पीड हमें निकालना है। तो average speed is equal to हो, जा, हो जाएगा क्या, distance, total distance upon time, total distance upon time. Total distance ये कितना कवर करेगा, तो देखो पहले ये एक्स किलोमीटर, फिर ये टू एक्स किलोमीटर, और फिर जब आर से पी पे वापस आएगा, पी से आर पे गया, फिर आर से पी पे दोबारा वापस आया, तो पहले तीन किलोमीटर और फिर वापसी में तीन किलोमीटर, यानी कुल डिस्टेंस जो कवर किया इसने छः किलोमीटर का किया, ठीक है, सिक्स एक्स किलोमीटर का, ओके। तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स डिवाइडेड बाई, अब देखो average speed is equal to total distance upon total time. Total time कितना लगा, देखो यहाँ से पी से क्यू तक जाने में कितना टाइम लगा इसको, तो टाइम इज इक्वल टू क्या हो जाता है, टाइम इज इक्वल टू क्या, speed is equal to distance upon time हो जाता है, तो time is equal to distance upon speed हो जाएगा, time is equal to distance upon speed होगा, ठीक है। तो पी से क्यू तक जाने में इसे कितना टाइम लगेगा, इसका जो डिस्टेंस है कितना है, x kilometre, x kilometre distance x kilometre हो गया, और स्पीड कितना है, यू किलोमीटर प्रति घंटे, यानी एक्स बाई यू प्लस, अब क्यू से आर तक जाता है, डिस्टेंस कितना है, टू एक्स है, डिवाइडेड बाई स्पीड कितना है, थ्री यू है, प्लस अब आर से जब पी पे वापस आता है, टोटल डिस्टेंस कितना कवर करता है, थ्री एक्स किलोमीटर, और स्पीड कितना हो जाता है इसका, u by two, u by two. अब टू यहाँ से ऊपर चला जाएगा तो यहाँ पे इंटू टू हो जाएगा, अल्टीमेटली ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा सिक्स एक्स बाई यू, ठीक है, सिक्स एक्स बाई यू बन जाएगा। यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है और ऊपर भी एक्स है, तो पूरे एक्स को हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से हटा सकते हैं, काट सकते हैं, ठीक है। तो क्या बच गया ultimately, six divided by one by u. तो देखो उसके बाद यहाँ भी यू, यहाँ भी यू, यहाँ भी यू, तो यू को ऊपर हम लेके जा सकते हैं, ठीक है, सिक्स यू ऊपर हो गया। अब यहाँ क्या बचा नीचे में, देखो मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे हमने लिख लिया सिक्स, यहाँ पे हमने लिखा सिक्स डिवाइडेड बाई, यहाँ पे यू को हमने ऊपर ले गए, यहाँ भी यू ऊपर चला गया, ये भी यू ऊपर चला गया, तो यहाँ क्या बचा one plus two by three plus six, okay. अब छः और एक कितना हो जाएगा, सात, यानी कि six divided by seven plus two by three, okay. अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तीन सते इक्कीस, इक्कीस और दो कितना हो जाएगा, तेईस, सेवन इंटू थ्री कितना होगा, इक्कीस होगा, इक्कीस और दो तेईस हो जाएगा, ठीक है। तो ये जब ऊपर जाएगा यहाँ से ये जब ऊपर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा आपका सिक्स इंटू थ्री, ठीक है, six into three divided by सतरी के इक्कीस और दो तेईस, और यहाँ पे यू बचा हुआ है तो अल्टीमेटली ये कितना बचेगा छतरी अट्ठारह, यानी कि eighteen u divided by twenty three. ये आपका करेक्ट आंसर होगा जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। ये पूरा डिटेल मैंने आपको एक्सप्लेन करके एक एक चीज़ बताया, इसलिए इस क्वेश्चन में इतना टाइम लगा, वरना इतना आप लिखते उसके बाद आप आराम से आंसर जो है थोड़ा सा ऑब्जर्व करके टिक कर सकते थे। दोस्तों इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है, इसमें कोई भी फॉर्मूला की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। जय हिंद।